Hello viewers, this is Priya. Today we will start class 6 History Chapter 10 Buildings, Paintings and Books. Marusthali एक लड़का है, वो अपने भाई के साथ कुतुब मीनार देखने जाता है। अब जब वो लोग जा रहे होते हैं ना तो उसका भाई उसको व्हीलचेयर पर लेकर जाता है, क्योंकि देखो वो हैंडीकैप्ड होता है, आप देख सकते हैं इस पिक्चर में। तो वो बहुत ऊबड़ खाबड़ जगह से जाते हैं, बहुत मुश्किल से पहुंचते हैं। फाइनली उनका जाना ना सक्सेस होता है, क्योंकि वो एक आयरन पिलर को देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा फेमस होता है। मेटलर्जी, मेटलर्जी मतलब होता है कि अगर हम कोई भी दो मेटल लें, उसको मिक्स करके हम एक थर्ड मेटल बना रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है कि हड़प्पन के टाइम पर जो हड़प्पन सिविलाइजेशन था ना, उस टाइम पर कॉपर और टिन, ये दो मेटल है कॉपर और टिन, इन दोनों को मिक्स करके ब्रॉन्ज बनाया जाता था। हड़प्पन के टाइम पर ना आयरन था ही नहीं, तो उन लोगों को आयरन के बारे में पता ही नहीं था। तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो आयरन पिलर है ना, वो हड़प्पन सिविलाइजेशन के बाद ही बना है। द आयरन पिलर दिल्ली में जो मेहरौली है ना, वहाँ पर है आयरन पिलर। अच्छा, दिल्ली में कौन-कौन रहता है मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। और दिल्ली में भी जो मेहरौली वाला एरिया है वहाँ पे कौन-कौन रहता है, उसने तो पक्का देखा होगा आयरन पिलर को। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इंडियन क्राफ्ट्स कितने इंटेलिजेंट होते थे। इतना अच्छा आयरन पिलर बनाया है, वो भी 7.2 मीटर हाइट का, और इसका वेट है 3 टन। 1500 ईयर पहले बनाया गया था ये। अब हमें ऐसे पता चलता है कि इतना पुराना था ये, क्योंकि ना इस पिलर पे इंस्क्रिप्शन मतलब लिखा हुआ है कि इतना पुराना है और चंद्र रूलर ने बनवाया था। अब चंद्र रूलर तो नाम कुछ जाना पहचाना लग रहा है, ये गुप्ता डायनेस्टी के थे ना चंद्रगुप्ता, तो हो सकता है ये उन्होंने ही बनवाया हो। सबसे ज़्यादा अमेजिंग बात तो ये है इस पिलर की कि इस पे कभी रस्ट मतलब जंग ही नहीं लगती। ये पिलर ऐसा का ऐसा ही रहता है, चाहे कितनी भी बारिश आए, कितना भी पानी डले इस पे। Buildings in brick and stone. पहले के टाइम पे जो क्राफ्ट्स पर्सन होते थे ना, तो वो बहुत सुंदर सुंदर बिल्डिंग्स बनाते थे, जैसे कि ब्रिक और स्टोन से बनते थे बिल्डिंग। तो एक स्तूप, मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं, NCERT में नहीं है फिगर, मैंने अलग से लिया है। तो एक स्तूप और ये माउंट टाइप में आपको दिख रहा है ना, ये सर्कल टाइप में ऊपर, तो ये बनाया जाता था। और इसके बीच में है ना कुछ ऐसा सामान रखा जाता था, जैसे बुद्धा और जो उनके फॉलोअर्स थे, उनकी जब मतलब जैसे फॉलोअर्स थे उनकी डेथ हो जाती थी, तो उनके जैसे टिथ बोन ये सब कुछ बच, बचता था ना, तो उसे इसके बीच में बिल्कुल, इसमें लिखा है ना सेंटर और हार्ट ऑफ द स्तूप, इसके बीच में रखा जाता था। और एशेज जो राख बचती थी वो भी रख देते थे, या कोई प्रीशियस स्टोन या कॉइन इस टाइप का जो भी होता था ना बुद्धा से रिलेटेड या उनके फॉलोअर से रिलेटेड, तो उसको इस स्तूप के बीच में रखा जाता था। और ये जो स्तूप होते थे ना, ये राउंड, टॉल, बिग और स्मॉल होते थे, मतलब डिफरेंट डिफरेंट काइंड के होते थे। अब ये सारा जो सामान है इसको सेंटर में रखने के बाद इस बॉक्स को जो इस बॉक्स में रखा जाता था, जिसमें अंदर ये सामान रख देते थे, उसको बोला जाता था रेलिक कास्केट। और इसको ना पूरा कवर कर देते थे, इसके ऊपर और मिट्टी लगा देते थे और ब्रिक लगा देते थे, मतलब ईंटों से पूरा और लेयर पे लेयर बना देते थे, इस तरीके से कवर करते थे इसको पूरा टॉप तक। इतना सब कुछ ऐड करने के बाद है ना, जैसे मिट्टी और ये जो ईंट है, ये सब ऐड करने के बाद एक तरीके से ना डोम जैसे स्ट्रक्चर बन जाता है ये इसका। अब जो स्तूप है ना, उसके पूरे आसपास, पूरे सराउंडिंग में एक ना रास्ता बना देते हैं जिससे कि लोग आ जा सकें। तो उस रास्ते को बोला जाता था प्रदक्षिणा पथ। इसके आसपास पूरा रेलिंग लगा होता है, तो जो भी भक्तगण होते हैं, जो भी डिवोटी होते हैं ना, वो गेट से एंटर करते हैं और गेट से एंटर करने के बाद वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन मूव करते हैं, चक्कर लगाते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन। रेलिंग्स और गेटवे जो, जो होते हैं ना, वहाँ पर मूर्तियाँ लगी होती है, स्कल्पचर लगे होते हैं, इतने सुंदर सुंदर डेकोरेटेड होते हैं। देखो यहाँ पर हम जैसे देख सकते हैं इस फिगर में, ये वाला जो एरिया है ना, ये जो आपको दिख रहा है रेलिंग, यहाँ पे लोग चक्कर लगाते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं दक्षिणापथ। और ये क्लॉकवाइज लगाते हैं पूरा, इनको ना पूरा चक्कर लगाना पड़ता है इस पूरे राउंड राउंड ऐसे। और आप देख सकते हो रेलिंग लगी हुई है, ये काफ़ी डेकोरेटेड होती है, यहाँ पर ना काफ़ी सारी मूर्ति वगैरह भी होती हैं। और जो एंट्रे एंट्रेंस वाला गेट होता है ना, ये देखो ये है गेटवे जो बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ से लोग एंटर करते हैं इसमें। और आप देख सकते हैं ना, देखो ये ऊपर पूरा डोम स्ट्रक्चर है, ये वाला जो है, इसको इसलिए बोलते हैं स्तूप। ये जो आप स्तूप देख रहे हैं ना इस फिगर में, ये मध्य प्रदेश के सांची में है और इसे बनवाया था अशोका ने। अशोका ने इस स्तूप को बनवा दिया था। बाकी जो रेलिंग और गेटवे का काम है ना, वो इसके बाद जो रूलर्स आए थे उन्होंने बनवाया था। तो इस तरीके से ना काफ़ी सारी चीज़ें ऐड ऑन होती रहती थी टाइम टू टाइम। ये जो फिगर है ना, ये अमरावती में बनाई गई है। ये जो स्कल्पचर है, मूर्ति है, इस टाइप की मूर्ति बनाई जाती थी उस टाइम पर। माउंटेन्स पे जो रॉक होते थे उनको तोड़ तोड़ के आर्टिफिशियल केव बनाई जाती थी और उस केव को अच्छे से डेकोरेट किया जाता था। स्कल्पचर मूर्तियाँ बनाई जाती थी, उस पर पेंटिंग, उसके जो वॉल होते थे उसको बहुत पेंट कर देते थे, जैसे कि अट्रैक्टिव लगे, सुंदर सा लगे देखने में। कुछ केव्स में हिंदू टेम्पल बनाया गया था और उस टेम्पल में ना उनकी डेटीज़ की, देवी देवताओं की पूजा होती थी, जैसे कि विष्णु, शिव, दुर्गा की। टेम्पल में सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट था, एक रूम था जिसका नाम था गर्भगृह। और इस गर्भगृह में ना चीफ डेटी, जो सबसे मुख्य जो भगवान होते थे उनके, उनको रखा जाता था। और यहाँ पर पुजारी जो होते थे, प्रीस्ट होते थे, वो पूजा करते थे। और जो डिवोटी होते थे, जैसे जो भी भक्त होते थे, वो अपने भगवान की पूजा करते थे। यहाँ पे आप ये फिगर देख सकते हैं, लेफ्ट में जो है ब्लैक एंड वाइट में, ये उत्तर प्रदेश में एक भीतरगांव प्लेस है, वहाँ पे है ये टेम्पल। तो इस टेम्पल में ना बीचों बीच तो रखते थे भगवान जी की फ़ोटो, मतलब जो मूर्ति होती थी उसको यहाँ पर जो बताया गया है गर्भगृह। तो गर्भगृह के जो जस्ट ऊपर वाला एरिया था ना, ये टॉप वाला, यहाँ पर ये, इसको बोला जाता था शिखर। और इसमें एक हॉल भी था इस टेम्पल में, तो उस टेम्प जो हॉल था उसे बोला जाता था मंडप। इस हॉल में सभी लोग इकट्ठे होते थे जब भी कोई प्रोग्राम होता था या फिर कोई मीटिंग होती थी टेम्पल से रिलेटेड, तो यहाँ पर सब लोग मीटिंग करते थे।
और यहाँ पे जो फिगर दिख रहे हैं आप, ये जो टेंपल है ये एक ही स्टोन से बना है, मतलब बहुत बड़ा स्टोन था, उसको कार्व करके मतलब उसमें छेद कर करके कर करके फिर ये सारा टेंपल बनाया। इस वजह से इसे बोला जाता है मोनोलिथिक। अगर कोई एक ही स्टोन से पूरा टेंपल बनता है तो उसे बोला जाता है मोनोलिथिक। ऐहोल में भी एक दुर्गा टेंपल बना है, ये 1400 ईयर पहले बना था, तो ये भी पूरा एक स्टोन से ही बना गया है। बहुत बड़ा स्टोन था, उसको कार्व करके उसमें मतलब गड्ढा कर करके कर करके फिर एक ये पूरा सुंदर सा मंदिर बनाया गया। How were stupa and temples built, तो यहाँ पर बता रहे हैं कि जो स्तूप और जो टेम्पल्स होते थे वो कैसे बनाए जाते थे। ज़्यादातर जो टेम्पल और स्तूप थे ना वो किंग्स और क्वीन बनाते थे और इसमें बहुत पैसा खर्च करते थे। उन्हें चाहिए था कि गुड क्वालिटी ऑफ स्टोन होना चाहिए और जहाँ पे वो बना रहे हैं तो वो काफ़ी अच्छी प्लेस होनी चाहिए और बड़े-बड़े स्टोन से जिससे जिससे बनाए जा रहे हैं उसको अच्छे से कार्व्ड, अच्छे से उसको पूरा छेद करके या खोद के बहुत सुंदर सुंदर शेप आए उसकी। और जो पिलर्स हैं, वॉल्स हैं, वहाँ की फ्लोर्स हैं, सीलिंग है, काफ़ी अट्रैक्टिव, काफ़ी सुंदर हों, तो ये सारा काम काफ़ी अच्छे से हो, इस चीज़ पे उनका फोकस रहता था। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फिगर है ये उड़ीसा में एक जैन मोनेस्ट्री है उसकी है। तो यहाँ पर एक पूरा एक स्टोन था, बहुत बड़ा रॉक था, ठीक है, पत्थर था, उसको खोद के छेद कर करके कार्व्ड, कार्व्ड मतलब होता है कि छेद करना या खोदना, उसको खोद खोद के देखो कितना सुंदर सा इन्होंने बनाया है यहाँ पे मोनेस्ट्री। जो इस टेम्पल स्तूप में मूर्ति बनाते थे, ये इनको डिज़ाइन करते थे, बिल्ड करते थे, बनाते थे इनको, तो उनको ना उन क्राफ्ट पर्सन को किंग्स और क्वींस अपने ट्रेजरी, अपने खजाने में से पैसा देते थे। मतलब इतना ज़्यादा पैसा लगाया जाता था इन सब चीज़ों को बनाने में। और कभी-कभी तो जो डिवोटी होते थे, जो भक्त होते थे, जो आते थे टेम्पल में, स्तूप में, तो वो लोग भी गिफ्ट करते थे। जैसे कि गिफ्ट में वो लाते थे, मूर्तियाँ लेकर आए तो टेम्पल में मूर्तियाँ लगा दी जाती थी। जैसे कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल बताया गया है कि एक एसोसिएशन थी एवरी वर्कर्स की, तो उन्होंने सांची में बहुत सुंदर जो गेट लगाया था वो उनके द्वारा लगा गया था। इसलिए ऐसा नहीं है कि बस किंग और क्वीन ही बनाते थे, इसमें काफ़ी सारा कंट्रीब्यूशन और लोगों का भी होता था। जैसे कि जो मर्चेंट्स होते थे, फार्मर्स होते थे, गार्लैंड मेकर्स, परफ्यूमर्स, इसमें लिखा है स्मिथ्स, और hundreds of man and women, जो भी लोग यहाँ पर आते थे तो वो लोग ना जो भी जैसे किसी ने भी कुछ गिफ्ट किया, जैसे मूर्ति गिफ्ट की, पिलर्स, रेलिंग, वॉल्स, ये सब भी गिफ्ट करते थे, ये सब भी बनवाते थे वो अपने पैसों से, और उसमें ना अपना नाम भी लिखवा देते। तो आप कहीं पर अगर जाएं और आपको बहुत पुराना मंदिर दिखे तो वहाँ पे देखना नाम भी लिखा होगा किसी किसी का, तो उससे आप पता लगा सकते हैं कि कितने सारे लोगों ने मिलके इतना सुंदर डेकोरेटिव टेम्पल बनाया है। अगर आपने कोई 1500 ईयर पुराना टेम्पल या स्तूप देखा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। अब हम देखेंगे कि उस टाइम पर पेंटिंग कैसे बनाई जाती थी। तो अजंता एक प्लेस है, वहाँ पे ना हिल्स को कट करके बहुत सारी केव बनाई गई हैं। तो वो जो केव्स है वो बुद्धिस्ट मॉन्क के लिए बनाई गई हैं, उनके मोनेस्ट्रीज बनाई गई हैं वहाँ पर।
मोनेस्ट्रीज मतलब कि जो बुद्धिस्ट मॉन्क होते थे वो वहाँ पे आके रहते थे, एक तरीके से आश्रम होता था उन लोगों का। तो उसको ना बहुत सुंदर अच्छे से डेकोरेट किया जाता था, उस पर पेंटिंग बनाई जाती थी। केव्स में तो अंधेरा होता है, बहुत डार्क होता है केव, तो इसमें पेंटिंग कैसे बनाई जाए, तो टॉर्च का यूज़ करते थे, टॉर्च लेके फिर पेंटिंग बनाते थे। सोचो कितना टफ होता था उस टाइम पर। और 1500 ईयर पहले ना प्लांट्स और मिनरल से बनाए जाते थे कलर्स, तो ये ऐसे कलर्स का यूज़ करते थे जो बहुत चमकीले डार्क होते थे। विविड मतलब होता है चमकीले। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये केव में ही बनाई गई है पेंटिंग। तो केव में जो पेंटिंग बनाई जाती थी उसमें काफ़ी चमकीले चमकीले कलर, शाइनी कलर यूज़ किए जाते थे, जिससे कि वो केव में दिखे, चमके। द वर्ल्ड ऑफ बुक्स, अब इसमें ना जो कुछ फेमस बुक्स होती थी उन्हें बोला जाता था एपिक्स। अब एपिक्स जो होते थे वो बहुत बड़ी बड़ी, बहुत ज़्यादा ज़्यादा लिखा होता था, उसमें किसी महान व्यक्ति या फिर भगवान के बारे में लिखा होता था। ऐसे ही एक फेमस तमिल एपिक है जिसका नाम है सिलापडिकराम। तो ये एक पोइट ने लिखी थी जिसका नाम था इलांगो, 1800 ईयर पहले। इसमें एक मर्चेंट की स्टोरी है जिसका नाम है कोवलन। वो पुहार में रहता है, एक जगह है पुहार, वहाँ पे रहता है। तो उसे एक लड़की से प्यार होता है, उस लड़की का नाम होता है माधवी। वो एक कोटेशन होती है, एक वैश्या होती है। तो इस वजह से ना कोवलन क्या करता है कि ना अपनी वाइफ को नेग्लेक्ट करने लग जाता है, अपनी वाइफ को छोड़ छोड़ देता है बिल्कुल एक तरीके से। लेकिन फिर उसको बाद में रियलाइज होता है यार मैं अपनी वाइफ के साथ तो गलत कर रहा हूँ। फिर वो दोबारा अपनी वाइफ के पास आता है, सॉरी बोलता है और कहता है कि हम ना पुहार में नहीं रहेंगे, अब हम चलते हैं मदुरई। तो मदुरई में जाते हैं ना, तो वहाँ का जो राजा होता है पांड्य, तो पांड्य के जो कोर्ट होता है, दरबार होता है, उसमें एक ज्वेलर होता है। तो वो ज्वेलर कहता है कि कोवलन ने ज्वेलरी चुराई है, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता है, उसको वो बेगुनाह होता है, लेकिन तब भी है ना उसको फांसी की सज़ा मिल जाती है। बेचारा कोवलन मर जाता है। तो इस वजह से उसकी जो वाइफ होती है कन्नगी, उसे गुस्सा आता है। वो कहती है कि यार ये तो गलत किया है, मेरे पति ने तो ज्वेलरी चुराई भी नहीं और उसे इतनी बड़ी सज़ा। और वो इतना ज़्यादा गुस्से में आ जाती है कि पूरे मदुरई को डिस्ट्रॉय कर देती है। इस एपिक में ना कन्नगी के दुख को बताया गया है कि वो कितनी दुखी हो रही है, कह रही है कि यहाँ पे तो कोई जस्टिस ही नहीं है, कुछ कोई इंसाफ ही नहीं है, किसी को भी मार दे रहे हैं, ये कोई इंसानियत होती है, ऐसे करना चाहिए, लोगों को तो डर भी नहीं है, भगवान का भी डर नहीं है, ऐसे नहीं होना, ऐसे नहीं करना चाहिए, किसी इनोसेंट पर्सन को तुम मार दो, ये कोई बात होती है। ऐसी एक और तमिल एपिक है जिसका नाम है मणिमेकलई। ये लिखी थी सतानार ने 1400 ईयर पहले। इसमें कोवलन और माधवी की डॉटर की स्टोरी बताई गई है। कोवलन जिसको फांसी दे दी गई थी, राजा ने फांसी दे दी थी, और कोवलन का ना पहले वो किसी और लड़की से प्यार करता था जिसका नाम था माधवी, तो उससे उसे ना एक लड़की हुई थी, तो उसकी स्टोरी बताई गई है इसमें। ये जो स्टोरी है ये स्कॉलर से लॉस्ट हो गई थी, मतलब खो गई थी, लेकिन कुछ हंड्रेड ईयर पहले एक मैन्युस्क्रिप्ट मिला था, एक बुक मिली थी। मैन्युस्क्रिप्ट मतलब जो हाथ से लिखा जाता है, तो उस बुक में उस स्टोरी में लिखा हुआ था। तो ये कुछ हंड्रेड ईयर पहले मिली थी जो स्टोरी है। कालिदास की एक फेमस पोएम है जिसका नाम है मेघदूत। तो इस पोएम में ना दो लवर के बारे में बताया गया है, जैसे कि आज के टाइम पे आप बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड समझ लो, तो उनकी स्टोरी बताई गई है।
इस पोएम का नाम मेघदूत इसलिए रखा गया है, यहाँ पर जो मेघ है ना उसको बताया गया कि वो क्लाउड्स हैं, ठीक है, और दूत मतलब कोई मैसेंजर है, वो क्लाउड के थ्रू जो लड़का है, जो भी किंग है, वो क्वीन के पास पहुंचा रहा है अपना message. Recording and preserving old stories. अब ये जो स्टोरीज होती थी ना, इनको कैसे प्रिजर्व किया जाता था, कैसे रिकॉर्ड किया जाता था। जैसे कि आप हिंदू रिलीजन की बात करें तो हिंदू रिलीजन में भी ना जो बहुत पुरानी पुरानी स्टोरीज हैं जिन्हें पुराणस बोला जाता है। पुराणस मतलब ओल्ड, ठीक है, जैसे कि देवी देवता होते हैं विष्णु, शिव, दुर्गा, पार्वती, इनकी जो स्टोरी है ये बहुत बहुत सालों पुरानी है। और पुराणस में, स्टोरीज में इनके बारे में बताया गया है कि कैसे हमें पूजा करनी चाहिए और ये वर्ल्ड कैसे बना, और किंग की स्टोरीज भी बताई गई है काफ़ी सारी। पुराण जिसे ओल्ड स्टोरीज बोला जाता था, तो ये बहुत सिंपल संस्कृत लैंग्वेज में लिखे होते थे। इनको ना अलाउड नहीं था कि ये ना जो वीमेन और जो शूद्र है वो पढ़ें। वे, वेद पुराण है ना, ये वीमेन और शूद्र को अलाउड नहीं होता था, तो लेकिन ये सुन सकते थे। मंदिरों में जो पंडित होते थे ना, वो इस पुराण को सुनाते थे। जो भी वीमेन होते थे, शूद्र होते या फिर किस जिस भी लोगों को सुनना होता था, तो वो लोग मंदिर जाते थे और जो पंडित होते थे वो पढ़ पढ़ के इन लोगों को सुनाते थे और ये सुनते थे। यहाँ पे टू संस्कृत एपिक्स के बारे में बताया गया है, महाभारत और रामायण। ये तो आप लोगों को पता ही होगा, बहुत पॉपुलर है, बहुत फेमस है। तो इसमें जो स्टोरी बताई गई है ना, जैसे महाभारत में स्टोरी बताई गई है कौरव और जो पांडव थे उन दोनों के बीच की लड़ाई के बारे में बताया गया, और ये दोनों ना कज़न थे। तो इन लोगों में इसलिए लड़ाई हो रही थी क्योंकि ये ना कुरुस और जो एक कैपिटल थी उसकी हस्तिनापुर, वहाँ पे कब्जा करना चाहते थे, वहाँ पे अपना कंट्रोल करना चाहते थे, तो इसके पीछे लड़ाई हो रही थी दोनों में। ये स्टोरी 1500 ईयर्स से भी ज़्यादा पुरानी है, लेकिन इसे लिखा गया था 1500 ईयर पहले। पुराण और महाभारत व्यास ने लिखी थी, और जो भागवत गीता है ना वो भी महाभारत का ही पार्ट। ऐसे ही एक और ओल्ड स्टोरी है रामायण। इसमें एक प्रिंस के बारे में बताया गया है जिनका नाम है राम। ये कोसाल के प्रिंस हैं। इनको ना वनवास भेज दिया जाता है, तो जो इनकी वाइफ होती है ना, उनको एक लंका का किंग रावण उठा के ले जाता है। अब राम और रावण दोनों में फाइट होती है, तो राम जीतते हैं और ये अयोध्या आ जाते हैं जीतने के बाद। अयोध्या कोसाल की कैपिटल होती है। तो जैसे महाभारत थी ना, इस तरीके से ही ये भी एक ओल्ड स्टोरी है और ये संस्कृत में लिखी गई है वाल्मीकि जी के द्वारा। Stories told by ordinary people, जो आम जनता थी ना, जो नॉर्मल पीपल थे, वो भी अपनी स्टोरी बताते थे और पोयम, सॉन्ग्स और गाना भी गाते थे, डांस भी करते थे और प्ले भी परफॉर्म करते थे। कुछ जो है स्टोरीज़ का कलेक्शन प्रिजर्व करके भी रखा गया, जैसे कि जातक और पंचतंत्र।
पंचतंत्र के बारे में तो आपने भी सुना होगा, अगर आपने सुना है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखो। और जातक की में जो स्टोरीज होती थी ना, उसमें बुद्धिस्ट मॉन्क की ज़्यादा स्टोरी होती थी, जैसे कि जो स्तूप होते हैं उसके रेलिंग पे स्टोरीज लिखी जाती थी, पेंटिंग में, पेंटिंग के थ्रू बताई जाती थी स्टोरीज, जैसे कि अजंता में है ना स्तूप, तो उसमें भी काफ़ी सारी स्टोरीज बताई गई हैं जातक्स की। ऐसे ही यहाँ पर एक स्टोरी बताई गई है मंकी की, the story of the monkey king. एक बार की बात है, एक ग्रेट मंकी किंग होता है, उसके 80,000 फॉलोअर्स होते हैं। इट मीन्स जो 80,000 मंकीज होते हैं वो इस ग्रेट मंकी किंग की बात मानते हैं, इसके फॉलोअर्स होते हैं। तो एक दिन क्या होता है, यहाँ से ना इनके यहाँ से जो ट्री होता है वहाँ से एक मैंगो टूट के पानी में गिर जाता है, और वो जो मैंगो होता है वो रिवर में फ्लोट होते होते थे, मतलब बहते बहते जो वाराणसी में एक रिवर है वहाँ पे बहते बहते एक ऐसी जगह पे चली जाती है जहाँ पे किंग नहा रहा होता है। तो किंग देखता है अरे वाह ये तो बहुत अच्छा टेस्टी सा फ्रूट है, ये कहाँ से आया? तो वो अपने राज्य में जाके बोलता है कि जाओ और ढूंढ के लाओ ये कहाँ से आया है ये वाला फ्रूट, और उस जगह पे हम अपना कब्जा कर लेंगे, कैप्चर कर लेंगे और वहाँ के लोगों को मार देंगे। अब ये बात जब मंकी के किंग को पता चलती है तो वो तो टेंशन में आ जाते हैं। वो कहते हैं अरे यार मेरे इतने सारे फॉलोअर्स हैं, ये तो सारे मर जाएंगे। तो वो क्या करते हैं, जो ट्री होता है ना उसकी ब्रांचेस को कट करके और एक ब्रिज फॉर्म करते हैं, एक ब्रिज बनाते हैं, जिससे कि जो बाकी के मंकीज़ हैं वो रिवर से एक जगह से दूसरी जगह पे चले जाए, सेफ साइड में चले जाए। तो यहाँ पर आप इस स्कल्पचर में, इस मूर्ति में देख भी सकते हैं, देखो कैसे बनाया है। जो बंदर है इन्होंने एक पुल बनाया है और ना सारे बंदर एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हो रहे हैं जिससे कि बच सके। जब ये सारे बंदर शिफ्ट हो रहे होते हैं रिवर की दूसरी साइड में, तो जो इनका किंग होता है ना, मंकी किंग, उसकी डेथ हो जाती है, वो रिवर में गिर जाते हैं। तो अब ये बात पता पता चलता है जो ह्यूमन किंग था, जो इन्होंने बोला था कि जाओ देख कर आओ कहाँ से आया ये मैंगो, तो उसको बहुत दुख होता है। उन ह्यूमन किंग को बोलते हैं यार ये तो गलत हो गया इसके साथ, ऐसा नहीं होना चाहिए था। और ये जो ह्यूमन किंग होते हैं ना, ये जो मंकी किंग जिनकी डेथ होती है उनको फुल रिस्पेक्ट देते हैं, उनके लिए मौन रखते हैं कि इनकी डेथ हो गई है, भगवान इनकी आत्मा को शांति दे। ये स्टोरी सेंट्रल इंडिया में एक प्लेस है भरहुत, वहाँ पे जो स्तूप है ना तो उसमें एक स्कल्पचर है, उससे पता चली है स्टोरी। देखो ये वाला स्कल्पचर था वहाँ पे, तो इधर से पता चली थी मंकी वाली story. Writing books on science. अब जो आर्यभट्ट थे ना वो ग्रेट मैथमेटिशियन और एस्ट्रोनॉमर थे। उन्होंने संस्कृत में लिखी थी ये बुक जिसका नाम था आर्यभट्टियम। इन्होंने बताया कि जो डे और नाइट है वो क्यों होते हैं और अर्थ की रोटेशन जो होती है वो अपनी एक्सिस पे होती है। और एक्लिप्स के बारे में बताया, जैसे कि आपने सुना होगा सूर्य ग्रहण होता है, चंद्र ग्रहण होता है, तो वो किस तरीके से होता है उसकी एक्सप्लेनेशन भी दिया इन्होंने। ही ऑल्सो फाउंड दैट कि कैसे सर्कल का सर्कमफ्रेंस को कैलकुलेट करते हैं।
और ये एकदम एक्यूरेट फॉर्मूला है जिसको हम आज यूज़ करते हैं। तो ऐसे ही और भी काफ़ी सारे लोग थे, जैसे कि वराहमिहिर, ब्रह्मगुप्त, भास्कराचार्य, ये भी काफ़ी ग्रेट मैथमेटिशियंस थे और एस्ट्रोनॉमर थे, जिन्होंने बहुत सारी डिस्कवरी की है। और काफ़ी सारी चीज़ों की डिस्कवरी जैसे इंडिया में हुई है, जैसे ज़ीरो है, जो ज़ीरो डिजिट है ना, उसकी डिस्कवरी हुई है वो इंडिया में हुई है। और इंडिया से ही बाकी सारी कंट्री में पता चला है कि अच्छा ज़ीरो भी होता है। ऐसे ही आयुर्वेद इंडिया में डेवलप हुआ था। यहाँ पे टू फेमस प्रैक्टिशनर के नाम बताए गए हैं, चरक और सुश्रुत। तो जो चरक थे ना, उन्होंने एक बुक लिखी थी मेडिसिन पे, चरक संहिता, और सुश्रुत ने लिखी थी सुश्रुत संहिता। इनकी बुक में लिखा हुआ था सर्जिकल प्रोसीजर कैसे होता है। अब आप इन फिलिंग द ब्लैंक्स का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के दिखाओ।
ये थी इस चैप्टर की story. If you have any doubt, write it down in the comment section and please like and subscribe my video and share with your friends. Thank you.